अध्याय चौदह के प्रश्नावली दो का पहला प्रश्न है, इन कथनों को गणितीय रूप में लिखिए कह रहा है। इसके अंदर दो प्रश्न है। पहला है, पूर्णांक गुणन संक्रिया के सापेक्ष संवृत है। दूसरा है, परिमेय संख्याओं में घटाने में क्रम विनिमय लागू नहीं होता है। ठीक है, घटाने में क्रम विनिमय लागू नहीं होता है कह रहे हैं ना, जोड़ने की बात नहीं कर रहे, घटाने की बात कर रहे हैं। तो पहले पहला प्रश्न हल कर लें। पहला प्रश्न क्या है, पूर्णांक गुणन संक्रिया के सापेक्ष संवृत है कह रहा है। तो चलो कुछ नंबर ले लेते हैं, पूर्णांक नंबर है ना। तो मैं यहाँ पे पूर्णांक नंबर मान लेता हूं। यदि ए बी सी, देखो पूर्णांक नंबर तो दिया नहीं है, एक दो तीन चार पांच इस तरीके से, तो मैं क्या करूंगा, ए बी सी को मैं पूर्णांक नंबर मान लूंगा ना। तो ए बी सी क्या है, पूर्णांक है, पूर्णांक है। तो अब क्या करेंगे, गुणा करेंगे इन्हीं नंबरों को, है ना। तो ए इंटू बी मैंने गुणा कर दिया, तो प्राप्त क्या होगा भाई, गुणा करेंगे तो कोई नंबर तो प्राप्त होगा ना। तो ए इंटू बी को मैंने गुणा किया तो सी क्या होगा, प्राप्त होगा। उदाहरण, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं। इसको मैंने दो माना, ठीक है, और बी को मैंने तीन माना, दो और तीन कितना हो गया, छह। तो अब एग्जाम्पल से आपको समझ में आ गया होगा कि ए का मान दो, बी का मान तीन और इसके बराबर जो मान प्राप्त हुआ है वो छह है। ठीक है, तो इसको और कैसे लिख सकते हो, ए इंटू बी बराबर सी। इसका मतलब ये है कि ये जो ए बी सी है ना, ए बी और सी अवयव है किसके, आई के। इसका मतलब क्या है, ए बी सी पूर्णांक के अवयव है। आई का मतलब क्या है, पूर्णांक को प्रदर्शित करता, इंटी इंटीजर नंबर, ठीक है, इंटीजर मतलब पूर्णांक। तो ये आई जो है ये पूर्णांक को प्रदर्शित करता है, तो मैं यहाँ पे पूर्णांक ही कहूंगा आई को। तो ए बी सी जो है वो अवयव है किसके, पूर्णांक के, ठीक है, आई का मतलब पूर्णांक है। तो इस तरीके से आपको बता देना है। पहला प्रश्न आपको समझ में आया, चलो दूसरा देखते हैं। बस इतना ही करना है इसमें और कुछ नहीं करना है। दूसरा प्रश्न में हमें बताना है कि आ, मतलब हमें दूसरा प्रश्न में परिमेय संख्या में क्रम विनिमय नियम लगाना है, ठीक है, क्रम विनिमय नियम लगाना है। और ये कह रहा है इस प्रश्न में कि माइनस लगाने पर यह नियम लागू नहीं होता है, कह रहा है, है ना। तो मैं परिमेय संख्या मान लेता हूं। तो यदि p माइनस क्यू क्या है, परिमेय संख्या है, ठीक है, p into Q, P और ये q जो है वो क्या है, परिमेय संख्या है ना। तो इसको क्या करेंगे, घटाएंगे। तो घटाने पर लागू नहीं हो रहा है कह रहा है, तो p माइनस क्यू को मैंने घटा दिया, क्रम विनिमय नियम लगा रहे हैं। तो क्या होता है, पहले p को आगे में रखेंगे, है ना, उसके बाद माइनस क्यू को। अब क्या होगा, क्रम विनिमय नियम में p को मैं प्लस में लिखूंगा इस बार और इसको मैं माइनस में लिख दूंगा। देखते हैं, देखो p के जगह पे मैं यहाँ पे रख लेता हूं, कितना रख लूं, दो रख लेता हूं, ठीक है, और q के स्थान पे मैं रख लेता हूं पांच रख लेता हूं। देखते हैं अब हल करके, दोनों का मान बराबर आना चाहिए।
तो P के स्थान पे मैंने रखा दो, Q के स्थान पे रखा मैंने पांच, Q के जगह पे पांच और P के जगह पे कितना रखेंगे, दो रखेंगे। जब इन दोनों को हल करेंगे तो दो में माइनस पांच घटाएंगे कितना आएगा, माइनस तीन आएगा, और पांच में कितना घटा रहे हैं, दो, तो प्लस तीन आ रहा है, ठीक है, प्लस तीन और यहाँ पे आ रहा है माइनस तीन। तो देखो जब मैं हल कर रहा हूं तो दोनों के मान क्या बराबर है, बराबर नहीं है। क्यों बराबर नहीं है? क्योंकि ये माइनस तीन है और ये प्लस तीन है। माइनस तीन कोई भी कंडीशन में प्लस तीन से बड़ा नहीं हो सकता। कैसे, मैं आपको स्केल बताता हूँ। स्केल ग्राफ आपको पता है ना पूर्णांक का, जीरो एक दो ये तीन, ठीक है, और ये सभी मान किस में है, प्लस में है। फिर एक, फिर माइनस दो, फिर माइनस तीन, इस तरीके से। देखो माइनस तीन और ये प्लस तीन में कितने का अंतर है, इसके बीच में माइनस दो है, माइनस एक है, जीरो है, प्लस एक है, प्लस दो है। तो ये जो माइनस तीन है और प्लस तीन जो है ये दोनों एक बराबर नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये माइनस है और ये प्लस है, तो इसमें अंतर क्या है, कितने का अंतर है, माइनस दो, माइनस एक, फिर जीरो, फिर प्लस एक, प्लस दो का अंतर है, ठीक। इसीलिए माइनस में क्या है, क्रम विनिमय नियम लागू नहीं होता है। समझ में आया? तो यहाँ पे मैं इसको बता देता हूं, P minus Q बराबर नहीं है Q minus P for all P Q, ठीक है, एलिमेंट है, ठीक है, बिलोंग टू एलिमेंट भी बोलते हैं, तो बिलोंग टू एलिमेंट है Q के, ठीक है। ये Q जो है ये क्या है, परिमेय संख्या को प्रदर्शित कर रहा है, ठीक है, किसको प्रदर्शित कर रहा है, परिमेय संख्या को। तो इस तरीके से दूसरा प्रश्न का उत्तर भी मैंने आपको दे दिया।